Hello dear student, welcome to online class subject geography. मैं अजय सर। हाँ तो बच्चों, हम थोड़ा सा बताते हैं। अब आज के दिन प्रेजेंट की बात करें तो अब भरतपुर में बहुत ज़्यादा स्थिति ख़राब चल रही है। कोरोना के मरीज़ बढ़ते ही जा रहे हैं, इसलिए आप अपने घर से बाहर ना निकलें, ज़रूरी हो तो ही बाहर निकलें, क्योंकि जान है तो जहान है। इसलिए अपने जीवन की पहले सुरक्षा और अपने घर वालों को बचाएँ, खुद बचें। ये तो थी मेरी सलाह आपको। इसके बाद में हम बात करेंगे, अपने उसी टॉपिक पे चलते हैं। तो बच्चों, हमारा आठवां चैप्टर चल रहा था प्राथमिक व्यवसाय, और प्राथमिक व्यवसाय में हमने मछली पकड़ना, संग्रहण और आखेट, तीन प्राथमिक व्यवसायों के बारे में हमने बता दिया था। और आज हम चौथा व्यवसाय बताने जा रहे हैं, पशुचारण। तो बच्चों ध्यान रखना, पशुचारण और पशुपालन ये एक ही शब्द होता है। कभी-कभी आ जाता है क्वेश्चनों में कि पशुचारण या पशुपालन से क्या है, तो ये एक ही बात है। तो सबसे पहले बात तो बच्चों देखिए, पशुचारण का मतलब होता क्या है। पशुचारण का मतलब देखिए, प्राचीन काल में क्या होता था कि मानव घुमक्कड़ जीवन जीता था और धीरे धीरे मानव ने क्या है, बहुत सारे पशुओं को पालना शुरू कर दिया और पशुओं को पालना शुरू कर दिया तो धीरे धीरे उनका विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थ उनसे प्राप्त होने लगे, उनका उपयोग होने लगा विभिन्न कार्यों में। तब क्या है कि उनके पास घर नहीं होते थे, वो क्या है अपने पशुओं को जहाँ जहाँ जाते थे अस्थायी तंबू बनाते थे और चराते हुए आगे चलते थे, इसलिए इससे पशुचारण कहा जाता है। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले आखेट व संग्रहण पर निर्भर रहने वाले मानव समूह ने जब यह महसूस किया कि इनसे ढंग से जीवन यापन नहीं हो सकता, यानी आखेट और संग्रहण से जीवन जीवन यापन ढंग से नहीं हो सकता, तब मानव ने पशुपालन व्यवसाय को अपनाया। विभिन्न प्राकृतिक दशाओं, परिस्थितियाँ में रहने वाले लोगों ने उन क्षेत्रों में पाए जाने वाले पशुओं का चयन करके पालतू बनाया। तो मानव ने पशुओं को पालना शुरू कर दिया। पशुओं से मानव को भोज्य पदार्थ, भोजन पदार्थ, दूध, घी, मक्खन, पनीर, चमड़ा व ऊन प्राप्त करते हैं। यह व्यवसाय मुख्यतः उन क्षेत्रों में किया जाता है जहाँ पर जलवायु कैसी होती है, गर्म और शुष्क यानी सूखी अथवा शीतोष्ण व शुष्क होती है। शीतोष्ण का मतलब सर्दी और गर्मी वाला एरिया, और सूखी यानी बरसात कम होती है। तथा धरातल ऊबड़ खाबड़, धरातल कैसा, ऊबड़ खाबड़ और पर्वतीय होता है, उन क्षेत्रों में ये पशुपालन ज़्यादा किया जाता है।
विश्व के प्रमुख क्षेत्र हैं कुछ पशुपालन के मुख्य क्षेत्र। तो सबसे पहले बच्चों देखिए उष्णकटिबंधीय घास के मैदान। उष्णकटिबंधीय घास के मैदान का मतलब होता है जहाँ पर गर्मी पड़ती है उस इलाके में पाए जाने वाले घास के मैदान। तो देखिए ये जो मैदान है ये पाँच डिग्री से तीस डिग्री अक्षांशों के बीच में फैले हैं। पाँच डिग्री से तीस डिग्री अक्षांश यानी उत्तरी अक्षांश और दक्षिणी अक्षांश दोनों के बीच में फैले हुए हैं। यहाँ पर जो वर्षा का औसत है वो सौ सेंटीमीटर से कम पाया जाता है और घास की ऊंचाई जो है वो एक पॉइंट आठ से तीन मीटर के बीच में होती है। ये बहुत ऊंची ऊंची लंबी लंबी घास होती है। इन घास के मैदानों को सूडान में कहते हैं सवाना, वेनेजुएला में लानोस, ब्राजील में पंपाज तथा दक्षिण अफ्रीका में पार्कलैंड के नाम से जाना जाता है। ये घास के मैदानों के नाम है बच्चों, इनको अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। इसके बाद में देखिए बच्चों, ये हम कुछ पशुपालन के बारे में बताते हैं। तो ये ऊँट पालन है जो भूटान, सूडान में किया जाता है ऊँट पालन। और ये नीचे भारत में पशु चारण किया जाता है भेड़ बकरियों का। इस तरीके से ये पशु चारण होता है। अब आता है इसका दूसरा क्षेत्र देखिए बच्चों, शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान। शीतोष्ण कटिबंधीय का मतलब होता है जहाँ पर गर्मी भी और सर्दी दोनों बराबर पड़ती हैं। तो देखिए ये वाला क्षेत्र जो है वो 30 डिग्री से 45 डिग्री के बीच में फैले हैं दोनों, उत्तरी और दक्षिणी दोनों साइडों में। यहाँ वर्षा का जो औसत है वो 50 सेंटीमीटर है। कितना है? 50 सेंटीमीटर पूरा वार्षिक है ये। इन घास के मैदानों को रूस में कहते हैं स्टेपीज। क्या कहते हैं? स्टेपीज। संयुक्त राज्य अमेरिका में पंपाज और ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स के नाम से जाना जाता है। तो बच्चों इस तरीके से ये पशुचारण के प्रमुख क्षेत्र हैं। तीसरा क्षेत्र है मरुस्थलीय क्षेत्र। विश्व के जितने भी हैं तो मरुस्थल में जैसे थार का मरुस्थल ये अपने भारत का है, कालाहारी दक्षिण अफ्रीका, अरब मरुस्थल अरब प्रायद्वीप का। चौथा क्षेत्र है पर्वतीय क्षेत्र। विश्व के जितने भी पर्वतीय स्थल हैं वो सभी इसी पशुपालन को करते हैं। यह व्यवसाय जो है आदिम यानी आदि मानव के तरीके का भी हो सकता है, आदिम ढंग से का भी हो सकता है और अति विकसित और वैज्ञानिक ढंग से व्यापारिक स्तर पर भी हो सकता है। अब बच्चों देखिए ये जो पशुचारण है वो दो प्रकार का होता है। एक तो होता है चलवासी पशुचारण और एक होता है आपका व्यापारिक पशु पालन या वाणिज्य पशुचारण। तो इसी में हम चलवासी पशुचारण की ही बात कर रहे हैं। तो देखिए इसकी कुछ प्रमुख विशेषताएं हैं कि जो चलवासी पशुचारण है वो मुख्यतः जीवन निर्वाह क्रिया है, यानी मानव अपना जीवन निर्वाह ही कर सकता है इससे। दूसरी विशेषता यह है कि यह पशुपालन का साधारण रूप है। इसमें पशु मुख्यतः प्राकृतिक वनस्पति पर ही आश्रित होते हैं, प्रकृति के द्वारा जो पेड़ पौधे होते हैं उन्हीं पर आश्रित होते हैं। तीसरा है चलवासी पशुचारण में भूमि का विस्तृत उपयोग किया जाता है। चलवासी पशुचारण में क्या होता है? भूमि का विस्तृत उपयोग, यानी काफ़ी भूमि की आवश्यकता पड़ती है पशुओं को चराने के लिए।
चौथा है, इनकी संपत्ति इनके पशु होते हैं, यानी इन, इस पशुपालन में जो व्यक्ति काम करते हैं उनकी संपत्ति इनके पशु होते हैं। तो ये पश्चिमी राजस्थान में बकरी पालन का एक चित्र दिया गया है जिसमें बकरी पाली जा रही है। इधर ये चलवासी पशु चारण है, ऊँटों के साथ में अपने ये ऊपर देखिए अपने खाने पीने की आवश्यक वाली वस्तुएं हैं, उनको अपने साथ में लेकर चलते हैं और जहाँ रात हो जाती है वहाँ पर ये डेरा डाल करके वहाँ पर आराम करते हैं, फिर दूसरे दिन सुबह होते ही चल पड़ते हैं। तो ये चलवासी पशुचारण। अधिकांश चलवासी चरवाहे कबीलों में रहते हैं। कबीले का मतलब होता है जैसे प्राचीन काल के आदि मानव कबीलों में रहते थे, उस तरीके से। पशुचारण की विधि कैसी है? प्राचीन ढंग की होती है। पशुचारण की जो विधि है इसमें प्राचीन ढंग की है, प्राचीन काल से मतलब प्राचीन काल के तरीके से की जाती है। ये लोग चारे की प्राप्ति के लिए ऋतुओं के अनुसार क्या करते हैं, पशुचारण करते हैं चारे की प्राप्ति के लिए। जैसे कि वर्षा ऋतु है तो वर्षा ऋतु में तो ये है कि हर व्यक्ति के पास मिल जाता है, लेकिन जैसे गर्मियों में क्या होता है, ये ऐसे तराई वाले क्षेत्रों में चलवासी चलवास करते हैं ताकि उनको वहाँ पर पशुओं के लिए चारा मिल सके। आठवीं विशेषता यह है, दक्षिण पश्चिमी एशिया और अफ्रीका के सहारा मरुस्थल में ऊंट, प्रायद्वीपीय अरब प्रायद्वीपीय, इराक, ईरान, अफगानिस्तान आदि देशों में भेड़, बकरी, गाय, घोड़े, गधे और खच्चर और मध्य एशिया के उच्च पर्वतीय क्षेत्रों में याक व टुंड्रा प्रदेशों में रेंडियर व कैरिबू पाले जाते हैं। इसकी नवी विशेषता यह है कि भारत में हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों में, हिमालय के पर्वतीय क्षेत्र जितने भी हैं हिमालय पर्वतीय क्षेत्र, जिनमें गुज्जर, बकरवाल, गद्दी और भूटिया, ये कुछ जनजातीय समूह के लोग हैं। उन लोगों का समूह ग्रीष्म काल में मैदानी क्षेत्रों से क्या करता है, गर्मियों की ऋतु में मैदानी क्षेत्रों से पर्वतीय क्षेत्रों में चले जाते हैं तथा शीतकाल में पर्वतीय क्षेत्रों से मैदानी क्षेत्रों में आ जाते हैं। तो यानी ऋतु के अनुसार इनका प्रवास होता है। इसके बाद में अगला जो अगली विशेषता है कि चलवासी पशु चारकों की संख्या और क्षेत्र निरंतर घटती जा रही है। यानी चलवासी पशु चारकों की संख्या धीरे धीरे घट रही है। इसके दो कारण हैं। सबसे पहला कारण है कि राजनीतिक सीमाओं का अधिरोपण, विभिन्न प्रकार की एक देश की दूसरे देश की सीमा का अधिरोपण हो गया है, जिससे एक देश से दूसरे देश में नहीं जा सकते। इसके अलावा राज्यों में भी नहीं जा सकते। दूसरा है, कई देशों द्वारा नई बस्तियों की योजना बनाई जाती है। तो जो चलवासी यानी चारागाह जो भूमि होती है उनमें नई नई वस्तुओं, कॉलोनियों को बसाने की योजना बनाई जाती है। इससे क्या है, वह भूमि इन बस्तियों में घिर जाती है। ग्यारहवां पॉइंट है, पिछली एक सदी के दौरान, एक सदी का मतलब सौ वर्ष के दौरान उत्तरी व दक्षिणी अमेरिका तथा ऑस्ट्रेलिया में चलवासी पशुचारण का जो स्थान है वो व्यापारिक पशुचारण ने ले लिया है। अब धीरे धीरे ये चलवासी पशुचारण क्या है, व्यापारिक पशुचारण होता जा रहा है। दक्षिणी रूस के स्टेपीज में चलवासी पशुचारण के स्थान पर अब स्थायी कृषि होने लगी है। रूसी गणराज्य में सिंचाई की व्यवस्था कर कपास की खेती की जा रही है। तो इस तरीके से बच्चों ये आपका चलवासी पशुचारण हो गया। अब आता है वाणिज्यिक पशुचारण। तो बच्चों देखिए वाणिज्यिक पशुचारण क्या होता है। वाणिज्य यानी व्यापारिक पशुचारण भी कहते हैं कि ज्ञान और विज्ञान की प्रगति, वर्तमान में ज्ञान और विज्ञान की प्रगति हो रही है और मानव की आवश्यकताओं में वृद्धि हुई है। हुई वृद्धि ने पशुपालन व्यवसाय के रूप में भारी परिवर्तन कर दिया है। मानव की इधर इधर मानव की आवश्यकता बढ़ गई और इधर मानव वैज्ञानिक तरीके और तकनीकों को अपनाने लगा है। तो इससे इस पशुपालन में क्या हो गया है, परिवर्तन हो गया है। आज अनेक नए नए और बड़े बड़े क्षेत्रों में पशु पालन जो है वो व्यापारिक स्तर पर व्यवस्थित यानी बहुत सिस्टमेटिक ढंग से किया जाता है। इसकी निम्न विशेषताएं व्यापारिक पशुचारण की या वाणिज्यिक पशुचारण की। सबसे पहली विशेषता यह है कि यह अत्यधिक व्यवस्थित तथा पूंजी प्रधान व्यवसाय है। इसमें क्या होता है, पैसे की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और अधिक व्यवस्थित है यानी सिस्टमेटिक है। दूसरा है, पशुओं के लिए बड़े बड़े फार्म बनाए जाते हैं जिन्हें रेंच कहते हैं। बच्चों यहाँ से एक क्वेश्चन, एक नंबर का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि रेंच किसे कहते हैं। तो जो व्यापारिक पशुचारण है उसमें पशुओं के लिए बड़े बड़े बाड़े बनाए जाते हैं, फार्म बनाए जाते हैं, उनको क्या कहते हैं, रेंच। तीसरी विशेषता देखिए, पशु उत्पादों को वैज्ञानिक ढंग से क्या किया जाता है, संशोधित किया जाता है, शुद्ध किया जाता है और डिब्बा बंद करके विश्व बाजार में निर्यात कर दिया जाता है। देखा होगा आपने पैकिंग वाला दूध, पैकिंग वाले मक्खन वगैरह, ये सब वैज्ञानिक तरीकों से संशोधित किए जाते हैं। चौथी विशेषता यह है कि इन उत्पादों को सड़ने से बचाने के लिए ज़्यादातर रेफ्रिजरेटरों का उपयोग किया जाता है। यानी ये पशुओं से प्राप्त उत्पाद हैं, उनको खराब होने से बचाने के लिए यानी सड़ने से बचाने के लिए रेफ्रिजरेटरों का, फ्रिजों का उपयोग किया जाता है। पांचवी विशेषता यह है कि इसमें मुख्य ध्यान पशुओं के प्रजनन और जननिक सुधार, जननिक सुधार का मतलब होता है पशु नस्ल सुधार, बीमारियों पर नियंत्रण और उनके स्वास्थ्य पर रहता है ज़्यादातर ध्यान। पशुओं के अगर कोई टीका लगवाना है तो उसका ध्यान रहता है, पशुओं के प्रजनन पर ध्यान दिया जाता है। छठी विशेषता यह है कि व्यापारिक पशु पालन मुख्यतः शीतोष्ण घास के मैदानों में किया जाता है। ज़्यादातर व्यापारिक पशुपालन जो है वो ना तो ज़्यादा सर्दी ना ज़्यादा गर्मी वाले इलाकों में, मैदानी भागों में किया जाता है। तो बच्चों हम देख सकते हैं, देखिए ये इस तरीके से एक व्यापारिक बड़े बाड़े बाड़ा है, उसमें पशुओं को पाला जाता है। इसी तरीके से न्यूजीलैंड में व्यापारिक पशुचारण है। ये गाय है हॉलेंस्टेन जो कि सबसे ज़्यादा दूध देने वाली गाय है तो ये न्यूजीलैंड का है। इसके बाद में देखिए सातवां पॉइंट है कि डेनमार्क और न्यूजीलैंड तो दूध के लिए, ऑस्ट्रेलिया दूध और ऊन के लिए, संयुक्त राज्य अमेरिका मांस व दूध उत्पादन के लिए अपनी विश्व में विशेष पहचान रखते हैं। आठवां पॉइंट है कि विश्व में न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, अर्जेंटीना, यूरुग्वे, संयुक्त राज्य अमेरिका, डेनमार्क, स्वीडन और हॉलैंड। हॉलैंड में वाणिज्यिक पशुपालन किया जाता है। इनमें सबसे ज़्यादा वाणिज्यिक पशुपालन इन देशों में किया जाता है। ये सारणी आठ पॉइंट एक है। इसमें देखिए चलवासी पशु पशुचारण और व्यापारिक पशुचारण में अंतर है। तो सबसे पहला अंतर देखिए, चलवासी पशु चारण और व्यापारिक पशुचारण। चलवासी में क्या होता है, ये चारे और पानी की खोज में एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमते हैं, जबकि व्यापारिक में क्या होता है, इस प्रकार का पशुपालन एक निश्चित स्थान पर बाड़ों में किया जाता है। दूसरा है पशु चलवासी में पशु प्राकृतिक रूप से पहले पाले जाते हैं, सॉरी पाले जाते हैं और उनकी विशेष देखभाल नहीं की जाती है प्राकृतिक में। लेकिन व्यापारिक में क्या होता है, पशुओं को वैज्ञानिक विधि से या रीति से पाला जाता है और उनकी विशेष देखभाल की जाती है। तीसरा है चलवासी पशुपालक जीवन निर्वाह की एक आर्थिक क्रिया ही है। चलवासी पशुपालक जो है वो जीवन निर्वाह की एक आर्थिक क्रिया ही है, जबकि व्यापारिक में यह व्यापार पर आधारित आर्थिक क्रिया है। चौथा पॉइंट है, यह पुरानी दुनिया तक सीमित है, जबकि व्यापारिक पशु चालन पालन पालन में या चारण में यह जो है व्यापारिक पशुचारण ये नई दुनिया यानी आधुनिक दुनिया के देशों में प्रचलित है। तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही। कल हम कृषि को कल से पढ़ाएंगे यहाँ। आज के लिए बस धन्यवाद।